हेलो फ्रेंड्स वागत आपको पीन मेरे विद लोग्स में कैसे है सब यह ठीक हूं आप सब भी ठीक होंगे और आज है साथ तारीक गुड फ्राइडे और यह सुबस्वे के ब्लोग तो दस बद चुके हैं और चाय वागरा तो पी ली हमने अब बना रही हूं सब्जी सबजी बना रही है 왜ागण की सब्जी कह देशों में लग लग भासा बोले चाती तो अब काट लेते हैं आपको दिफाल मुद्चन अ क्व nhất नहीं हो पर सब्सक्राइब है का दुमकर बनाने तो पड़ेगे लसन मेंने चील लिये हैं और ये टमाटर है चार और लसन चीटूंचे साथ के लिया और ये है आदेक लुबैगर है जो दुबारा से और दोलेंगे इसको और ये एक लाल मिर्चे पड़ी-पड़ी हरी थी लाल हो गई है इसको पीस लेंगे इसमसे तो इसके दनली हटा रेग और ये प्याज एक आयATA प्याज कर लौड देखे गाया था. 85-53 कि भ Watts याली देख लिए घू ओग पीसे हो उकी प्याज की रहा जाती है इसमाटरल लाकिया दो अव्टम बाटाव उीचय बीज नहीं है मिर्कों कच्य दिए बादे अच्छे निकले हैं आप चुक लेते हैं जहां पर मसाला हमारा पकरा है तो पैगर ने रख रुखते हैं तीन अलो भी काड़ देती हूं जोकि छोटी ना घाती नहीं है अलो भी डाल देती हूं मसाला कप चुका है अब इसमें स्वाज के अनुसार मसाला डाल देंगे अल्मी आदा चमच्छ आदा चमच्छी यह राल्म आदा चमच्छी राल्म स्वाज के अनुसार डाल सकते हैं अपने यह हैं पीचावा धरिया नमक भी मैंने स्वाज में स्वाज डाल दिया है और पास में यह मकान बन रहा है उसके अवाज आरी होगी आपको तो पुझनूर करना अब मैं दाल देती हूं आलू और पशाओं अब इसको पकने देते हैं पाने डालेंगे इसको सुखा ही रखेंगे सब्जी को सब्जी हमारी बन गई है अब बना ले रोटी तो यह मैंने नमक डाल दिया है नमक वाले रोटी हम बनाते हैं आटा गूंद लेते हैं फिर बनाएंगे रोटी आटा हमारा गूंद गया है और अब बना लेते हैं रोटी यह चड़ा रही है तवा बना लेते हैं रोटी ए नबी का जा रही है गूमू गूमू नबू जा रहा है गूमने पारक में देखें तो यह काई की पहले रोटी फिर यह नबूगी दूसरी डोगी यह रोटिया हम सब के लिए तो फ्रेंड खाना हमारा बन चुका यह सबजी यह रोटी और यह दाल रात की जो यह भी खा लेंगे और यह चूर्मा बचा हुआ रात का यह प्रशाद था वह महां से मिला था मंदेश से तो अब खा लेंगे और आप को भी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक से रिकमेंट कर लिया करो फ्रेंड इस दि मेहनत करके वीडियो बनाते हैं और आप भी खा लीजे खाना आजे यह साड़े बारा हो चुके हैं यह देखे साड़े बारा हो गए इधर यह भी खा रहा हैं खाना और इधर नहीं है बाइफ रेंड वीडियो चलेगे तो लाइक से रिकमेंट जरूर करना